नमस्कार मित्रों, मैं भरत राणेजा अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे व्रत के बारे में। ईश्वर के प्रति सच्ची आस्था, श्रद्धा और विश्वास प्रकट करने के लिए हम व्रत रखते हैं और कुछ ऐसे व्रत हैं जिनका शुरू होने के बाद उनकी अवधि पूरी होने पर उद्यापन भी किया जाता है। व्रत के जो नियम है उनका पालन भी हमें अवश्य करना चाहिए। मित्रों, जैसे कि एकादशी का व्रत है, पूर्णिमा का व्रत है, अनंत चतुर्दशी का व्रत है, ये व्रत हमें जीवन में अवश्य करने चाहिए। इसके अलावा बात करें तो माताएं बहनें अखंड सौभाग्य की कामना के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं। तो मित्रों, इन व्रत को शुरू करते समय और इनका उद्यापन करते समय हमें इस बात को अवश्य ध्यान में रखना चाहिए कि ये व्रत जब आ रहा है उस समय शुक्र अस्त ना हो। शुक्र अस्त में यदि ये व्रत आते हैं तो इन व्रत को आरंभ नहीं करना चाहिए और इनका उद्यापन भी नहीं करना चाहिए। यदि आप पहले से व्रत करते आ रहे हैं तो बात अलग है, अन्यथा आप व्रत की शुरुआत कर रहे हैं या उद्यापन कर रहे हैं तो आपको इस बात का अवश्य ध्यान होना चाहिए कि उस समय तारा अस्त नहीं होना चाहिए। गुरु तारा और शुक्र तारा अस्त है तो शास्त्रों में बताया गया है कि किसी भी व्रत को आरंभ नहीं करना है और व्रत का उद्यापन भी नहीं करना चाहिए। ये बात हमें अवश्य ध्यान में रखनी चाहिए। और जिस दिन आप व्रत को आरंभ करने का संकल्प ले रहे हैं या उद्यापन करने का संकल्प ले रहे हैं उस समय भद्रा काल नहीं होना चाहिए। यानी व्रत के दिन, जैसे कि एकादशी का व्रत आप आरंभ कर रहे हैं, एकादशी तिथि के दिन ही आरंभ करेंगे तो वो तिथि जो है शुक्र तारा अस्त हो उस अवधि में आ रही है तो उस समय हमें नहीं करना चाहिए। और बात करें कि एकादशी के दिन यदि भद्रा काल है तो उस समय हमें व्रत शुरू करने का संकल्प या व्रत पूरा यानी उद्यापन करने का संकल्प भी हमें नहीं करना चाहिए। इसी तरह करवा चौथ में भी हमें ध्यान रखना है कि करवा चौथ इस बार जैसे कि शुक्र तारा अस्त है और करवा चौथ का व्रत आ रहा है तो करवा चौथ का व्रत आपको उद्यापन भी नहीं करना है और व्रत की शुरुआत करनी है तो भी नहीं करनी है। ये आपको अवश्य ध्यान में रखना चाहिए। तो मेरे द्वारा ये दी गई जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों के साथ, अपनी सखी सहेलियों के साथ ये वीडियो अवश्य शेयर करना। फिर मिलेंगे नई जानकारी लेकर। धन्यवाद।